हेलो एवरीवन, मैं Miss SV आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी फॉर यू पे वेलकम करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है communicable disease, इसके मीनिंग क्या होंगे, मोड क्या होंगे और प्रिवेंशन क्या होंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ और पहले मैं आपको बता दूं, ये हमारा क्वेश्चन 2019 और 21 में आया था। बाकी ये क्वेश्चन इस बार भी इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो इसके जो है आने के चांसेस इन फोर क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग हो सकते हैं। इन फोर में से किसी भी तरीके से अगर क्वेश्चन आता है तो आपको करना वही है जो मैं आपको बता रही हूँ। वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना, आपको ज़रूर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए सबसे फर्स्ट सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ से बताना शुरू करूँ कि कम्युनिकेबल डिसीज़ कौन सी होती हैं, तो कम्युनिकेबल डिसीज़ वो डिसीज़ होती हैं जो one person to another person spread हो जाती हैं। अब वो स्प्रेड हो रही होंगी, हो सकता है वो डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू स्प्रेड हो रही हैं और हो सकता है वो इनडायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू स्प्रेड हो रही हैं। अब डायरेक्ट कांटेक्ट क्या होता है, जैसे कि टचिंग के थ्रू या फिर हैंड शेकिंग के थ्रू, इन तरीके से अगर वो स्प्रेड हो रहा है तो वो डायरेक्ट कांटेक्ट है। और इनडायरेक्ट कांटेक्ट जैसे कि एयर से, वाटर से, अगर इन सभी चीज़ों से कोई स्प्रेड हो रहे हैं वायरस, बैक्टीरियाज या कोई डिसीज़, तो उसे हम कहते हैं इनडायरेक्ट कांटेक्ट। तो चलिए इसको स्टार्ट करना शुरू करते हैं जरा। देखो सबसे फर्स्टली जो जो लाइनें मैंने यहाँ पे हाईलाइट करी हुई हैं आप उसी अकॉर्डिंग इसको स्टडी कर सकते हैं। सबसे पहले देखो क्या लिखा है, each infectious disease is caused by germs and virus, यानी कि हर एक इन्फेक्शन डिसीज जो है ना वो स्प्रेड होती है किसके थ्रू, उसका कारण क्या होता है। Each infection disease is caused by germ या फिर वायरस, इनके थ्रू ही ये होते हैं। विच इज़ टू स्मॉल, जो कि बहुत छोटे होते हैं, to see with human eye, कभी कभी तो हम इसको अपनी आंखों से देख पाते हैं, but can we see with help of power powerful microscope, यानी कभी कभी तो हम इनको अपनी आंखों से भी देख पाते हैं, पर कभी कभी हम इनको अपनी आंखों से नहीं देख पाते क्योंकि बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, छोटे होते हैं। No doubt all germs are not dangerous, यानी हम मतलब इसमें कोई शक नहीं है कि जितने भी जर्म्स हैं वो सभी डेंजरस नहीं होते। And some of them are very helpful and necessary for human life. कुछ जर्म्स और बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं जो हमारी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, हमारी लाइफ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, पर कुछ क्या होते हैं हमारे लिए होते हैं डेंजरस। अब अच्छे कौन से होते हैं, आपने देखा होगा दही, दही आ, मतलब जो कर्ड होता है उसके अंदर लैक्टोबैसिलस नाम के बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे लिए बहुत अच्छे होते हैं, गुड होते हैं हमारे लिए। ऐसे ही जैसे फंगई हो गया, वो भी हमारे फंगई आपने ब्रेड वगैरह में देखा होगा, वैसे वो हमारे लिए हार्मफुल है, पर जो क्या कहते हैं कुछ फंगस जो फंगी होती है वो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट होती है ना। और आपने उसके बारे में सुना होगा ईस्ट वगैरह, ईस्ट हमारे लिए अच्छा होता है क्योंकि ब्रेड वगैरह और भटूरे और घर में आप उसका यूज़ करते हैं तो ईस्ट हमारे लिए इम्पॉर्टेंट होता है। वैसे ही अगर आप देखें तो जो अल्कोहल होता है यानी कि जो ड्रिंक वगैरह बनाए जाते हैं, कुछ मेडिसिन्स होती हैं, वो इन्हीं बैक्टीरियाज की वजह से बनाए जाते हैं। तो ये हमारे लिए हेल्पफुल भी होते हैं और डेंजरस भी होते हैं क्योंकि बहुत सारे डिसीज़ फैलाते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं, many of dangerous disease are caused by virus with which are much smaller than germs. ये बोल रहा है कि बहुत ये हमारे लिए डेंजरस भी होते हैं। क्यों होते हैं? मैनी ऑफ डेंजरस डिसीज, क्योंकि बहुत सारी जो खतरनाक डिसीज होती है वो इनके थ्रू ही फैलती हैं, किसके? वायरस के थ्रू, और जो बहुत छोटे छोटे जर्म्स होते हैं ना उनके थ्रू ये स्प्रेड होता है। नेक्स्ट आते हैं जरा meaning of communicable disease. Communicable disease के क्या क्या मीनिंग होते हैं? तो फर्स्ट है it is a disease which can be transmitted from one person to another person either direct और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये एक ऐसी डिसीज़ होती है जो ट्रांसमिट हो जाती है one person to another person, या तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू या फिर इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू ये स्प्रेड होते हैं। यहाँ पर टू टाइप्स दिए हुए हैं। तो जो फर्स्ट है वो है यहाँ पर कौन सा? डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, इसको बोलते हैं कॉन्टेगनस contagious disease. The the infectious the infection is transmitted by direct contact. जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू स्प्रेड होती है कोई डिसीज तो उसे कहते हैं कॉन्टाजिनस कॉन्टाजियस डिसीज। और इसमें जैसे किसी पर्सन, इन्फेक्टेड पर्सन से अगर कोई हेल्थी पर्सन कॉन्टैक्ट में आएगा तो वो स्प्रेड हो जाएगी डिसीज, ठीक है। नेक्स्ट है इन्फेक्शियस डिसीज। इन्फेक्शियस डिसीज में कौन से होते हैं? जैसे कि infection is transmitted through the pollution, यानी पॉल्यूशन जैसे कि कुछ मीडियम हो गए, फूड, वाटर, एयर, इन सभी के थ्रू अगर वो ट्रांसमिट होता है तो इसे कहते हैं इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट या इन्फेक्शियस डिसीज ये होती हैं, ठीक है। देन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कॉज क्या क्या होते हैं, कॉज क्या क्या रहेंगे यहाँ पर, each type of infection disease caused by germs and virus. ये हमने पहले भी पढ़ा था कि हर एक टाइप की जो डिसीज है वो जर्म्स या फिर वायरस के थ्रू क्या होते हैं, स्प्रेड होती हैं, है ना, ट्रांसमिट होते हैं या फिर उनका कारण यही होता है। इसमें कुछ आपको दिए गए हैं कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स जिनकी वजह से मतलब जो डिसीज़ हैं वो हो सकते हैं। कॉजेस क्या क्या होंगे, तो पहला है इन्फेक्शन इज थ्रू माउथ, यानी माउथ के थ्रू भी इन्फेक्शन हो सकता है। जैसे कि आपने कोई कंटेमिनेटेड फूड खाया है या फिर आपने बिना हैंड वॉश करे खाना खा लिया या फिर आपने कोई ऐसी चीज़ खाई है जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो वो क्या है, माउथ के थ्रू इन्फेक्शन हो रहा है। तो infection through the mouth due to contaminated food, liquid और अनवॉश्ड हैंड के थ्रू जो आपने यूज़ करा होगा। सेकेंड क्या है कि infection cause by direct contact, direct contact के थ्रू भी इन्फेक्शन होता है, जैसे कि वन टच और is touched by the infection infected person, यानी कि अगर कोई एक इंसान टच कर रहा है किसी ऐसे पर्सन को जो कि इन्फेक्टेड है तो वो भी क्या हो जाएगा, हेल्थी पर्सन भी इन, उसको भी डिसीज हो जाएगी। तो इसका कारण हो गया। पहला कारण हमने पढ़ा है माउथ के थ्रू, दूसरा पढ़ा है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू, थर्ड है इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू। इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट के अंदर कौन कौन सी डिसीज आएंगी, जैसे कि वाटर से कोई डिसीज हो रही है, जैसे आपने हैजा, हैजा सुना होगा, तो ये जो है इसी से ही होता है। नेक्स्ट है एयर के थ्रू। एयर के थ्रू क्या क्या हो सकता है, जैसे कि कोल्ड कफ वगैरह, एयर में टीनी ड्रॉपलेट्स होते हैं जो एक मतलब क्या कहते हैं, ऐसा पर्सन जो इन्फेक्टेड है उसके माउथ से निकलते हैं और हेल्थी पर्सन के माउथ में नोज के थ्रू एंटर कर जाते हैं, तो उसके बैक्टीरिया वायरस जो है एयर पे प्रेजेंट होते हैं। फूड के थ्रू भी होते हैं, कंटामिनेटेड फूड वगैरह लेने से भी ये डिसीज स्प्रेड होती है। नेक्स्ट क्या है, इन्फ्लुएंस। इन्फ्लुएंस यानी uh, किसी चीज़ का प्रभाव पड़ना, इन्फ्लुएंस ऑफ एनवायरनमेंट और एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर के वगैरह से भी ये हो सकते हैं। तो यहाँ पे तीन इसके कारण बताए गए हैं। पहला है माउथ के थ्रू, सेकेंड है इन्फेक्शन कॉज डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू, नेक्स्ट है इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू। तो ये तीन कॉजेस हो गए। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हाउ डज डिसीज स्प्रेड, किस तरीके से डिसीज स्प्रेड होती है और जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है कम्युनिकेबल डिसीज का वो क्या होगा। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें, और आप आने वाले और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this video.